दाल एक ऐसी चीज़ होती है खाने के लिए जो अगर उसमें परफेक्ट मात्रा या परफेक्ट चीज़ें ना इसमें पड़ें तो जो हमारी दाल है स्वादिष्ट नहीं बनेगी। तो आज इसी की रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले जब हम दाल रखें गैस पे बनाने के लिए या इंडक्शन पे किसी भी चीज़ पे तो सबसे पहले उसमें हल्दी नमक आप उसमें मत डालिए और जब बस धुल के रख दीजिए और इस तरह से जब बॉयल हो जाती है दाल तो इस तरह से एक झाग बन जाती है। तो इस झाग को है जो आप निकाल दीजिए और क्योंकि ये जो झाग होता है वो बहुत ही नुकसान करता है हमारे शरीर के लिए, क्योंकि मार्केट में जो है वो नेचुरल चीज़ें नहीं मिल रही हैं। ज़्यादातर पॉलिश पॉलिश वाली चीज़ें मिलती हैं, जैसे दाल हो गए, चावल हो गए। तो वो जो पॉलिश की हुई चीज़ें होती हैं वो इसके झाग के साथ निकल जाती हैं और वो हमारे शरीर के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो अगर हम उसको नहीं निकालते हैं तो बहुत ही वो नुकसान करता है। उसके बाद उसको निकालने के बाद जो है झाग निकालने के बाद इसमें आप हल्का सा सरसों का तेल और टमाटर डाल करके इसमें आप अपने दाल को बॉयल कर लें। तो इस तरह से करने से जो है हमारी दाल हमेशा परफेक्ट बनेगी और हम, हमारे शरीर पे भी लगेगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छी तरह से ये जो है हमारी दाल बन करके तैयार हो गई है और ये अच्छी तरह से गल गए हैं, टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं। अब मैं इसमें तड़का लगाऊँगी, वो भी नॉर्मल ही जो हम सब लगाते हैं, मैंने वही लगाया है। तो आप इसमें चाहें तो अरहर की दाल मैंने लिया है और थोड़ी सी जो है उड़द के दाल इसमें मैंने ऐड करके बॉयल किए हैं। आप चाहे मिक्स दाल या कुछ भी बनाएँ तो इस टेक्निक का उपयोग ज़रूर करें। और उसके बाद यहाँ पे मैंने घी लिया है और उसमें मैंने जीरा डाला है। घी का उपयोग इस इस वजह से मैंने किया है कि क्योंकि घी से जो है स्वाद बहुत ही अच्छा होता है दाल का। और तो यहाँ पे दो खड़े लाल मिर्चा मैंने डाला है और प्याज, ये अच्छे से इनको सौटे करना है। उसके बाद इसमें मैं धनिया पत्ती थोड़ी सी ऐड करूँगी। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए इस तरह के कंटेंट को देखने के लिए। तो पहले के ज़माने में आपने देखा होगा कि जब हमारे दादी नानी जो हैं इसमें चूल्हे वगैरह पे खाना बनाती थी तो वो जब हम वो जो है उबाल आती थी तो अपने आप जो झाग मैंने निकाला है वो निकल जाती थी। लेकिन आज का नया ज़माना है और ऐसे में जो है कुकर में ही हम लोग दाल बनाते हैं तो ये चीज़ें हम लोग निकालना भूल जाते हैं। तो इस तरह से बनाइए, आपकी दाल बहुत ही अच्छी और बहुत ही परफेक्ट बनेगी। और इसका कलर भी देखिए कितना अच्छा, अच्छे से खिल के आया है।
तो इस तरह से है ये और कोई ज़्यादा तामझाम मैंने नहीं किया, सिंपल चीज़ें रखी हैं और इससे ही हमारी जो दाल है बहुत ही यूनिक और बहुत ही टेस्टी बनी है। तो इस तरह से एक परफेक्ट दाल हम अपने घर में बना सकते हैं और अपना जो है सेहत पे भी ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ होती है तो खाने से ही चीज़ें जुड़ी होती हैं और हमारे वो सेहत के लिए काफ़ी नुकसान करता है। और इस तरह से जो है जब भी दाल बनाएँ तो उसके जो झाग को निकाल करके बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो चलिए फिर मैं अपना जो है ये लंच एंजॉय करती हूँ और आप लोग भी इस तरह की दाल अपने घर में बनाइए। और फिर मिलती हूँ अपने अगले टिप्स और ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care. Love you all friends. जय हिंद, जय भारत।